नमस्कार दोस्तों, HAMARA BIHAR में आपका स्वागत है। और आज दोस्तों 3 दिसंबर 2020 है और 3 दिसंबर 2020 से जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हैं जो बिहार से जुड़े हुए हैं उसको आज हम डिस्कस करेंगे। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए HAMARA BIHAR HB और चैनल को ज्वाइन कीजिए। वहाँ पे आपको सारे दिन का PDF हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगा। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में मैंने रिवीजन का दो प्रश्न रखा है जिसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में किस महापुरुष की जयंती के अवसर पर देश की पहली प्रेसिडेंशियल डिजिटल लाइब्रेरी का उद्घाटन किया जाएगा? तो देश का पहला प्रेसिडेंशियल डिजिटल लाइब्रेरी का उद्घाटन किया जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के जयंती के अवसर पर। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। देश की पहली प्रेसिडेंशियल डिजिटल लाइब्रेरी में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से जुड़ी सभी वीडियो, तस्वीरें उनके बारे में तथा उनके द्वारा लिखी गई किताबें होंगी। और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म 3 दिसंबर यानी 3 दिसंबर को इनका जयंती मनाया जाएगा। और 3 दिसंबर अठारह सौ चौरासी को इनका जन्म हुआ था, जो कि बिहार के तत्कालिक सारण जिले में, जो कि अब सिवान जिला में चला गया है, जीरादेई नामक गांव में हुआ था, ठीक है। और सन उन्नीस सौ बासठ में अवकाश प्राप्त करने पर राष्ट्र ने उन्हें भारत रत्न सर्वश्रेष्ठ उपाधि से सम्मानित भी किया है। अगला प्रश्न है, हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति को अखिल भारतीय चर्म रोग, कुष्ठ रोग और यौन रोग संघ में राष्ट्रीय संयुक्त सचिव के पद पर निर्वाचित किया गया है? तो दोस्तों एक बिहार के व्यक्ति हैं जिनको अखिल भारतीय चर्म रोग, कुष्ठ रोग और यौन रोग संघ में राष्ट्रीय संयुक्त सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है, जिनका नाम है डॉक्टर अभिषेक कुमार झा, ठीक है। ए ऑप्शन इसका सही हो गया। Doctor Abhishek Kumar Jha Patna medical college एवं अस्पताल पीएमसीएच पटना के चर्म रोग विभाग के प्रसिद्ध विशेषज्ञ एवं सहायक प्रधानाध्यापक हैं और इन्हें अखिल भारतीय चर्म रोग, कुष्ठ रोग और यौन रोग संघ में राष्ट्रीय संयुक्त सचिव के पद पर निर्वाचित किया गया है। अगला प्रश्न है, हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति को amateur baseball federation of India का संयुक्त सचिव बनाया गया है? तो amateur baseball federation of India का संयुक्त सचिव नियुक्त किया गया है मधु शर्मा जी। बी ऑप्शन सही हो गया, ठीक है। और मधु शर्मा जो है ये वर्तमान में बेसबॉल एसोसिएशन ऑफ बिहार के कोषाध्यक्ष है और इन्हें चुना गया है amateur baseball federation of India द्वारा संयुक्त सचिव के रूप में। अगला प्रश्न है, हाल ही में महावीर कैंसर अनुसंधान संस्थान के वैज्ञानिकों ने एक शोध के दौरान किस फल में स्तन कैंसर को रोकने के लिए एक तत्व पाया है? ठीक है, तो महावीर कैंसर अनुसंधान संस्थान के वैज्ञानिकों द्वारा रिसर्च किया जा रहा था जिसमें यह पता चला है कि स्तन कैंसर को रोकने के लिए बेल में, ठीक है, बेल में एक तत्व पाया गया है। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। इमेज में देख सकते हैं ये बेल आप लोग जानते होंगे, गर्मियों में हम लोग शरबत बनाकर पीते हैं लू से बचने के लिए। और इंग्लैंड में स्वास्थ्य अनुसंधान की विशिष्ट पत्रिका नेचर जनरल, ठीक है, नेचर जनरल ने अक्टूबर के अंत में बिहार के वैज्ञानिकों के इस शोध को प्रकाशित किया है। वैज्ञानिकों ने रिसर्च कैसे किया है तो देखिए, तो वैज्ञानिकों ने पहले चूहे में स्तन कैंसर मॉडल को विकसित किया और पाँच सप्ताह तक बेल के आंतरिक भाग में उसका इलाज किया। इलाज के बाद ट्यूमर के आकार में 79% की कमी दर्ज की गई, ठीक है। और दोस्तों हाल ही में ट्यूमर पर रक्त चंदन के प्रभाव को भी परखा गया था, यानी रक्त चंदन जो होता है उससे भी रिसर्च किया गया था ट्यूमर को ठीक करने के लिए। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में राष्ट्रीय अपराध अभिलेख ब्यूरो की तर्ज पर राज्य अपराध अभिलेख ब्यूरो द्वारा तैयार क्राइम इन बिहार 2019 के पब्लिकेशन का लोकार्पण किसके द्वारा किया गया है? तो दोस्तों राष्ट्रीय अपराध अभिलेख के तर्ज पे ही राज्य अपराध अभिलेख ब्यूरो का तैयार किया गया है, एक रिपोर्ट है। और इस रिपोर्ट के द्वारा यानी राज्य अपराध अभिलेख ब्यूरो के द्वारा तैयार क्राइम इन बिहार 2019 के पब्लिकेशन का लोकार्पण किया गया है एस के सिंघल के द्वारा, ठीक है। डी ऑप्शन इसका सही हो गया। राज्य के आपराधिक मामलों को लेकर क्राइम इन बिहार 2019 का डीजीपी एस के सिंघल ने क्राइम इन पब्लिकेशन जारी किया है, ये क्राइम ई पब्लिकेशन जारी किया गया है, ठीक है। इस रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2019 में कुल दो लाख उनासी हजार सॉरी उनहत्तर हजार एक सौ नौ मामले दर्ज किए गए। इस रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2019 में गंभीर अपराध के मामले में पटना जिला सबसे ऊपर तथा शिवहर जिला सबसे नीचे स्तर पर था। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस क्षेत्र में होल्डिंग टैक्स लेने का प्रावधान हटा दिया गया है? तो अब ग्रामीण क्षेत्रों में, ठीक है, ये ऑप्शन इसका सही हो गया। ग्रामीण क्षेत्रों में अब होल्डिंग टैक्स नहीं लिया जाएगा। ग्राम पंचायतों को आर्थिक रूप से सशक्त करने को लेकर उन्हें टैक्स वसूली का अधिकार दिए जाने को लेकर बन रही नियमावली से गांव में होल्डिंग टैक्स लेने का प्रावधान हटा दिया गया है, ठीक है। और इससे पहले नियमावली के प्रारूप के अनुसार गांव के पक्के मकान में होल्डिंग टैक्स के रूप में पचास पैसे से एक रुपया लिया जाता था, ठीक है। तो नाम मात्र का टैक्स था, हटाया ना, ना हटाना कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। अगला प्रश्न है, बिहार के किस औद्योगिक संस्थान के द्वारा उन्नत भारत अभियान के तहत पांच गांव में मूलभूत आवश्यकताओं पर शोध किया जाएगा? तो औद्योगिक संस्थान है वो एनआईटी पटना है, सी ऑप्शन इसका सही हो गया। चलिए इसके बारे में देखते हैं। तो एनआईटी पटना की ओर से उन्नत भारत अभियान के तहत गांव का सर्वेक्षण किया जाएगा। इस अभियान के लिए एनआईटी पटना को बिहार में कोऑर्डिनेंस की जिम्मेदारी दी गई है। इस अभियान के तहत संस्था यानी एनआईटी पटना पांच गांव में मूलभूत आवश्यकताओं पर शोध करेगा व तकनीकी रूप से मजबूत करेगा गांव को। इसके लिए एनआईटी पटना ने पांच गांव, जिसका नाम है पानापुर, सबलपुर, नकटा दियारा, जेठुली और नौदेरी गांव को चुना है, ठीक है। इसी पांच गांव को वह विकसित करेगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, ये आ गया आपको आर्थिक सर्वेक्षण से। तो वित्तीय वर्ष 2020-21 के कुल वितरणीय संसाधन कोष में बिहार का हिस्सा वर्तमान में 9.67% से बढ़कर कितना हो गया है? तो वितरणीय संसाधनों संसाधन कोष में बिहार का हिस्सा जो था वो पहले था 9.67%, जो कि बढ़ के 10.06% हो गया है। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। अगला प्रश्न है, वित्तीय वर्ष 2020-21 में विकासात्मक व्यय कितना अनुमानित किया गया है? तो राज्य का विकासात्मक व्यय जो अनुमानित किया गया है वह है एक लाख इक्यावन हजार आठ सौ इकतीस दशमलव नौ तीन करोड़ रुपया। ए ऑप्शन इसका सही हो गया। वित्तीय वर्ष 2020-21 में गैर विकासात्मक व्यय, ठीक है, यह तो था विकासात्मक व्यय, और अगर गैर विकासात्मक व्यय का बात किया व्यय का बात किया जाए तो वित्तीय वर्ष 2020-21 में राज्य का गैर विकासात्मक व्यय जो था पाँच सॉरी उनसठ हजार नौ सौ उनतीस दशमलव संतावन करोड़ रुपया अनुमानित किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है जो कि जनगणना से है। तो वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार में प्रति हजार जन्म दर क्या है? तो यह जो है आंकड़ा वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार बताया जा रहा है, जिसमें बिहार का जन्म दर प्रति हजार सत्ताईस दशमलव सात है। ए ऑप्शन इसका सही हो गया। तो दोस्तों ये था इसका करंट अफेयर्स। चलते हैं रिवीजन की तरफ। तो रिवीजन का पहला प्रश्न था, हाल ही में पटना में निर्मित देश के सबसे लंबे एलिवेटेड सड़क का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के द्वारा। ए ऑप्शन सही हो गया। दूसरा प्रश्न था, हाल ही में आयोजित विद्यापति स्मृति पर्व समारोह में संस्कृत भाषा साहित्य पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो शशिनाथ झा को। तो सी ऑप्शन सही हो गया, ठीक है। तो कल के प्रश्न का सही उत्तर हो गया ए और सी। आज का रिवीजन का प्रश्न है, हाल ही में बिहार निवासी किस आईएएस अधिकारी को लोकसभा का महासचिव नियुक्त किया गया है? और आज का दूसरा प्रश्न है, हाल ही में पटना के सर्राफा कारोबारियों को सोने की खरीद के लिए किसके साथ एक समझौता किया गया है? तो इस दोनों प्रश्न का उत्तर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा या हेल्पफुल लग रहा है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए तथा अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।